नमस्कार, Education Plus Academy में आपका स्वागत है। आइए क्वेश्चन नंबर 26 को सॉल्व करते हैं। रुपए में पाँच नारंगी बेचने से 25% की हानि होती है तो क्रय मूल्य क्या है? तो सबसे पहले हम लोग यहाँ ये ध्यान देंगे कि एक रुपये में पाँच नारंगी को बेचा गया, 25% का हानि हुआ है, ठीक है। मतलब कि हमारा विक्रय मूल्य दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य क्यों दिया हुआ है? क्योंकि एक रुपया में वस्तु को क्या किया गया? बेचा गया, तो विक्रय मूल्य एक रुपया होगा। अब वस्तु को, अगर वस्तु का क्रय मूल्य हंड्रेड परसेंट है, ठीक है, इसको हम लोग मांग लेते हैं क्या, ये एक जो क्रय मूल्य है इसका क्या है, हंड्रेड परसेंट है, तो वस्तु को पच्चीस परसेंट कम में बेचा गया तब तो विक्रय मूल्य है ना पच्चीस परसेंट की हानि हुई है। तो हमारा पचहत्तर परसेंट की वैल्यू दिया है कितना, वन रुपया है ना, पचहत्तर परसेंट पर ही वस्तु को बेचा है, तो एक परसेंट की वैल्यू कितना हो जाएगा, वन बाई सेवेंटी फाइव। हम लोग सबसे पहले इसका क्या निकाल लेते हैं, क्रय मूल्य निकाल लेते हैं। तो क्रय मूल्य कितना परसेंट, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आएगा, तो वन बाई सेवेंटी फाइव और इंटू कितना, हंड्रेड, ये हो जाएगा चार, पच्चीस चौके सौ और ये पच्चीस तिया पचहत्तर, यानी कि चार बटा तीन रुपया क्रय मूल्य हो गया। एक रुपया, देखिए पांच वस्तु का विक्रय मूल्य एक रुपया है और तो पांच वस्तु का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, चार बटा तीन रुपया। तो इसको हम लोग इस रूप में भी लिख सकते हैं कि चूंकि चार बटा तीन रुपया में कितना वस्तु, पांच वस्तु खरीदा गया, पांच वस्तु खरीदा गया, तो इसलिए एक रुपया में कितना वस्तु खरीदा जाए, तो भाग दे देंगे हम लोग पाँच और डिवाइड करेंगे फोर बाई थ्री। अब इसे हम लोग सोल्व करें तो five into three by five into three by four है ना। ये भाग का हम लोग साइन क्या करते हैं, गुना में चेंज कर देते हैं, और गुना में चेंज करने के बाद भाग के बाद का जो हमारा फ्रैक्शन है वो क्या करते हैं, इसको उलट देते हैं। तो ये हो जाएगा फिफ्टीन बाई कितना, फोर। अब इसे हम लोग पूर्णांक के रूप में लिखेंगे तो चार तिहाई बारह, तीन पूर्णांक तीन बटा चार नारंगी क्या करेगा वो खरीदा है एक रुपया में, ठीक है। और जबकि एक रुपया में पाँच नारंगी बेचा है, तो ये उसको निश्चित रूप से हानि ही होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की तरफ, सत्ताईस रुपया में पाँच नारंगी खरीदकर उसे किस भाव से बेचा जाए कि पच्चीस परसेंट का लाभ हो। एक रुपया में पचास पाँच नारंगी खरीदकर उसे किस भाव से बेचा जाए, तो एक रुपया में पाँच नारंगी खरीदना है, मतलब कि वस्तु का क्रय मूल्य दिया हुआ है, क्रय मूल्य कितना दिया हुआ है, एक रुपया। तो हम लोग को तो पता ही है कि क्रय मूल्य कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू एक रुपया दिया है और एक परसेंट की वैल्यू अगर हम लोग निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, एक बटा सौ रुपया हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में क्या कहा है कि पाँच नारंगी किस भाव से बेचा जाए कि पच्चीस परसेंट लाभ हो। तो पच्चीस परसेंट लाभ होने के लिए वस्तु को कितना में बेचा जाएगा, पच्चीस परसेंट लाभ होने के लिए वस्तु को कितना में बेचा जाना चाहिए, तो एक सौ पच्चीस परसेंट पर बेचा जाना चाहिए, यानी विक्रय मूल्य हो गया एक सौ पच्चीस, ये हमारा विक्रय मूल्य निकल करके आएगा। तो एक बटा सौ और गुना कर देंगे कितना से, एक सौ पच्चीस से ही पाँच बार में कटेगा और ये चार बार में कटेगा, यानी कि पाँच बटा चार रुपया, पाँच बटा चार, यानी कि एक एक परसेंट की वैल्यू एक बटा सौ, एक सौ पच्चीस परसेंट यानी पाँच बटा चार रुपया में उसे क्या किया गया है, बेचा गया है। अब हम लोग को यहाँ से एक रुपये में कितना नारंगी बेचा गया वो निकालना है। तो देखिए सत्ताईस में पाँच नारंगी खरीदा गया था, मतलब एक रुपया में पाँच नारंगी खरीदा गया। तो हम लोग क्या करेंगे, पाँच बटा चार रुपया में, पाँच बटा चार रुपया में कितना नारंगी बेचा गया, पाँच खरीदा गया होगा, पाँच बेचा गया, पाँच बेचा गया, इसलिए एक रुपया में कितना बेचा जाएगा, तो भाग कर देंगे हम लोग, पाँच भागा पाँच बटा कितना चार। अब इससे अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो फाइव इंटू ये फोर ऊपर चला जाएगा, फाइव नीचे, यानी एक रुपया में उसने क्या किया होगा, चार नारंगी बेचा होगा, तो उसे पच्चीस परसेंट का लाभ होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, कोई रेडियो पंद्रह परसेंट के लाभ पर आठ सौ इक्यावन रुपये में बिकता है, यदि वह आठ सौ अट्ठासी रुपये में बिकता है तो प्रतिशत लाभ ज्ञात कीजिए। पंद्रह परसेंट के लाभ पर आठ सौ इक्यावन में बेचा गया। चलिए हम लोग क्या करते हैं, पंद्रह परसेंट के लाभ पर कितना में बेचा गया, पंद्रह परसेंट के लाभ पर आठ सौ इक्यावन में बेचा गया। मतलब वस्तु का अगर हम लोग क्रय मूल्य माने हंड्रेड परसेंट तो एक सौ पंद्रह परसेंट पर बेचा गया होगा। एक सौ पंद्रह परसेंट की वैल्यू कितना दिया है ट्वेंटी एट में, आठ सौ इक्यावन रुपया। एक सौ पंद्रह परसेंट की वैल्यू कितना, आठ सौ इक्यावन रुपया। एक परसेंट की वैल्यू निकाल लेंगे हम लोग तो आठ सौ इक्यावन बटा कितना, एक सौ पंद्रह। तो ये कटेगा कितना बार में। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं।
तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसमें हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकाल लेते हैं, यानी कि वस्तु का क्रय मूल्य कितना होगा, तो hundred percent is equal to आठ सौ इक्यावन बटा एक सौ पंद्रह और गुने कितना कर देंगे सौ। इसको काटेंगे तेईस बार में, तेईस पचे पंद्रह से इसको काटेंगे बीस बार में, बीस पच्चीस सौ हो जाएगा। अब इसे हम लोग क्या करेंगे, तेईस से कटेगा, तेईस तिया उनहत्तर, तेईस चौके बानवे, तेईस तिया उनहत्तर, ये तीन आएगा यहाँ, उनहत्तर, सोलह, तेईस सत्ते एक सौ अट्ठासी, सात बार में ये कट जाएगा, एक सौ सैंतीस बार में। तो सैंतीस दूनी कितना हो जाएगा चौहत्तर, यानी कि सात सौ चालीस रुपये उसका क्या है क्रय मूल्य है। अब वस्तु को नया विक्रय मूल्य है ना, नया विक्रय मूल्य कितना है वस्तु का, तो नया विक्रय मूल्य है आठ सौ अट्ठासी रुपया, नया विक्रय मूल्य आठ सौ अट्ठासी। तो यहाँ से देखिए लाभ कितना हो रहा है, सात सौ चालीस में खरीदा, आठ सौ अट्ठासी में बेचा, तो आठ सौ अट्ठासी में से सात सौ चालीस क्या करेंगे घटा देंगे, तो ये आ जाएगा हमारा कितना, आठ बचेगा, आठ में से चार गया चार और आठ, एक सौ अड़तालीस रुपया क्या हो गया, ये लाभ हो गया। अब हम लोगों को इसमें लाभ प्रतिशत निकालना है क्या, तो लाभ प्रतिशत निकालना है, तो लाभ प्रतिशत का फॉर्मूला तो हम लोग को पता ही है, लाभ गुने सौ मतलब एक सौ अड़तालीस गुने सौ, लाभ गुने सौ बटा क्रय मूल्य। तो क्रय मूल्य कितना है सात सौ चालीस रुपया, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, चौहत्तर से दो बार में कटेगा, यानी कि हम लोगों का कितना परसेंट लाभ हो जाएगा बीस परसेंट। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, जब कोई वस्तु आठ परसेंट की हानि पर सात सौ छत्तीस में बेचा गया, आठ परसेंट की हानि पर, आठ परसेंट की हानि पर यदि हम लोग मानते हैं कि वस्तु का क्रय मूल्य हंड्रेड परसेंट है तो आठ परसेंट की हानि यानी कि बानवे परसेंट पर वस्तु को बेचा गया होगा, और बानवे परसेंट पर वस्तु को बेचा गया कितना में, सात सौ छत्तीस रुपया में। ठीक है, बानवे परसेंट पर वस्तु को बेचा गया सात सौ छत्तीस रुपया में। एक परसेंट की वैल्यू निकाल लेते हैं तो सात सौ छत्तीस बटा कितना बानवे, और हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकाल लेंगे यानी ये हमारा क्रय मूल्य आ जाएगा, तो सात सौ छत्तीस बटा बानवे और गुने कितना हो जाएगा सौ। इसको काटेंगे तेईस, चार से काटिए तेईस चौके बानवे, इसको चार से काटेंगे पच्चीस चौके सौ, तेईस तिया उनहत्तर और ये चार बचेगा दो छः, तो तेईस दूनी छियालीस, दो बार में कट जाएगा। अब ये हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आ गया बत्तीस इंटू ट्वेंटी फाइव, गुना कर देते हैं इसे, कितना आएगा पच्चीस दूनी पचास हो गया, पच्चीस तीय पचहत्तर, पचहत्तर और पाँच अस्सी, यानी कि आठ सौ रुपया, यानी उसका क्रय मूल्य जो है आठ सौ रुपया है। क्या पूछ रहा है इसमें, वस्तु को कितना में बेचा जाए कि एक सौ पंद्रह परसेंट का लाभ हो। और इतना करने की ज़रूरत नहीं थी। चलिए एक सौ पंद्रह परसेंट की वैल्यू पूछा है, एक सौ पंद्रह परसेंट की वैल्यू पूछा है, तो एक परसेंट की वैल्यू इतना हम लोग नहीं करेंगे तो भी ये बनेगा। एक परसेंट की वैल्यू कितना है, सात सौ छत्तीस बटा कितना है, बानवे, ठीक है। तो एक सौ पंद्रह परसेंट की वैल्यू है तो एक सौ पंद्रह से गुना कर देंगे इसको, तेईस चौके बानवे, तेईस पचे पंद्रह से ये तेईस चौके बानवे हो गया, तेईस पचे पंद्रह से हो गया, चार से ये कटेगा, चार इकाई चार, तीन तीन चार अठी बत्तीस, चार चौके सोलह, एक सौ चौरासी में पाँच से गुना कर देंगे, पाँच चौके बीस और अठारह पचे नब्बे और दो कितना हो जाएगा बानवे, यानी कि नौ सौ बीस रुपया में क्या किया गया होगा, वस्तु को बेचा गया होगा नौ सौ बीस रुपया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन था ना ये। अब क्वेश्चन नंबर हम लोग चलते हैं थर्टी पे। क्वेश्चन थोड़ा टफ है इसलिए इसमें ज़्यादा टाइम हमें लग रहा है। क्वेश्चन नंबर तीस, ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। एक घड़ी एक सौ तिरपन रुपये में बेची जाती है तो पंद्रह परसेंट की हानि होती है। बात वही है, पंद्रह परसेंट की हानि होती है, मतलब वस्तु को बेचा गया होगा कितना में, पचासी परसेंट पर, और पचासी परसेंट का बेचा गया एक सौ तिरपन रुपया में। एक परसेंट निकालेंगे तो एक सौ तिरपन बटा कितना होगा, एट्टी फाइव हो जाएगा। आप कह रहे उसे कितने में बेचा जाए कि दस परसेंट का लाभ होता है। दस परसेंट लाभ का मतलब अगर वस्तु का क्रय मूल्य सौ है तो हम लोग को दस परसेंट लाभ लेना है, यानी वस्तु को एक सौ दस परसेंट पर बेचना होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग को हो जाएगा एक सौ तिरपन बटा एट्टी फाइव और इंटू वन वन जीरो, ठीक है, एक सौ दस परसेंट पर। अब यहाँ से सोल्व करेंगे, सत्रह से नौ बार में, सत्रह से पाँच बार में, पाँच से इसको काटेंगे, बाईस बार में कटेगा, बाईस नमा चौवन, वहाँ से एक सौ चौवन हो जाएगा। एक सौ चौवन रुपया में वस्तु को यानी कि घड़ी को बेचा जाएगा। उसे कितने में बेचा जाए कि दस परसेंट का लाभ हो, पंद्रह परसेंट की हानि तो पचासी परसेंट, सत्रह पचे पचासी, सत्रह नमा तिरपन से नौ, बाईस नमा एक सौ अंठानवे होगा, ठीक है, एक सौ अंठानवे रुपया होगा, ठीक है। तो अगर हमारे द्वारा अपलोड किए गए वीडियो आपको पसंद आते हो, कंटेंट आपको पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ ही शेयर, शेयर करना ना भूलें।